नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ एक दिग्गज आईटी सेक्टर के बारे में। आप सभी जानते हैं विप्रो के बारे में। तो आज मैं विप्रो के बारे में बात करने वाला हूँ क्योंकि इंडिया का third largest IT sector company है। नंबर वन कंपनी है TCS, उसके बाद INFYSYS, उसके बाद जिसका नाम आता है वो है विप्रो। तो विप्रो के ऊपर मैं बहुत बार वीडियो बना चुका हूँ। आज के दिन विप्रो ने 52 वीक का हाई भी ब्रेक किया और लाइफ टाइम का भी हाई ब्रेक किया। तो इसका पीछे जो वजह है, जो कारण है, उस कारण को मैं यहाँ पे दिखाऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखना और अभी, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना। और कुछ क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। और आपको डेली बेसिस इंट्राडे कॉल चाहिए तो नीचे लिंक दिया गया है टेलीग्राम का, वहाँ पे जाकर ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलो देखते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो यहाँ पे मैं एनएसई के वेबसाइट के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे देखिए जितने सारे टॉप गेनर्स हैं आज, आज Nifty आ, तो करीबन करीबन eighteen thousand two hundred three, two hundred seventy around two three hundred के करीबन चल रहा है, अभी मार्केट चल रहा है। तो रनिंग मार्केट में मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए आज के दिन करीबन एडवांस है 38, तो ये चेंज हो सकते हैं, मार्केट एंड होने से पहले बहुत कुछ हो सकता है। तो यहाँ पे 32 जो एडवांस है उसमें जिसका नाम सबसे पहले आ गया वो है विप्रो, क्योंकि आज के दिन विप्रो ने जबरदस्त एक तेजी दिखाया। उसके पीछे जो रीज़न है वो बिग रीज़न है। यहाँ पे देखिए सेवन, आ, आ, जो, आ, सेवन हंड्रेड थ्री इसका जो लास्ट ट्रेडिंग प्राइस चल रहा है। तो आज के दिन इसका जो प्राइस रेंज है यहाँ पे देखिए करीबन करीबन 4.35, मतलब 5% से भी ज़्यादा यहाँ पे जाम देखने को मिला। तो इसके पीछे जो रीज़न है यहाँ पे आप देख सकते हैं, विप्रो के मैं, अ, एनएसई के साइट के ऊपर आ चुका हूँ। करीबन 703 अभी प्राइस चल रहा है। आज के दिन हाई किया था 723.90 रुपीज़, तो यहाँ पे लो भी था 695। तो आज के दिन देखिए 14 अक्टूबर, कौन सा डेट यहाँ पे दिखाई दे रहा है, 14 अक्टूबर, मतलब आज के दिन करीबन, अ, 52 वीक का हाई भी अचीव किया है। इसका पीछे जो बिग रीज़न है उस रीज़न के बारे में बताऊंगा। तो अभी देखिए मार्केट स्टार्ट, अ, नहीं हुआ, उतना टाइम नहीं हुआ, तो फिर भी 38% होल्डिंग यहाँ पे डिलीवरी उठ चुका है। तो इसके पीछे जो बिग रीज़न है वो है, यहाँ पे मैं आपको लिख के देता हूँ, यहाँ पे जो है वो है क्यू टू का रिजल्ट, मतलब क्वार्टर टू का result, quarter two twenty twenty two का, मतलब दो हज़ार, अ, बाईस, twenty twenty one, twenty twenty two इस सेशन के क्वार्टर टू का रिजल्ट ज़बरदस्त रिजल्ट यहाँ पे हुआ है। तो 2021 से 2022 इस अंदर के जो क्वार्टर टू का रिजल्ट सितंबर मंथ एंड होने के बाद जो क्वार्टर टू का रिजल्ट आने वाला है, आने वाला था, आ, वो आज के दिन आ चुके हैं। उसी के रिजल्ट के बारे में यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं क्वार्टर टू के रिजल्ट के ऊपर आ चुका हूँ। बहुत शानदार और ज़बरदस्त परफॉर्मेंस, आ, विप्रो ने किया है। TCS और INFYSYS के मामले से पिछले क्वार्टर में भी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया था और इस क्वार्टर में भी और भी तेज़ी देखने को मिला। तो इस क्वार्टर में भी ज़बरदस्त यहाँ पे परफॉर्मेंस हुआ है, उस परफॉर्मेंस के बारे में यहाँ पे मैं दिखाऊंगा। यहाँ पे देखिए कंपनी ने जो टोटल इनकम किया है, मतलब टोटल जो रेवेन्यू जनरेट किया है, उस रेवेन्यू के बारे में बात करूँ, यहाँ पे शानदार रेवेन्यू देखने को मिला। मतलब टोटल इनकम जो है वो यहाँ पे देखिए, ये जो सितंबर क्वार्टर में थोड़ा सा आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, यहाँ पे देख लीजिए सितंबर थर्टी ट्वेंटी ट्वेंटी वन, मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी वन का जो क्वार्टर है थर्टी सितंबर के अंत होने के बाद, मतलब क्वार्टर टू का रिजल्ट, यहाँ पे क्वार्टर टू का रिजल्ट ये रिजल्ट है। और यहाँ पे देखिए जून मतलब पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, मतलब यहाँ पे क्यू वन का रिजल्ट था। और यहाँ पे पिछले सालों में सितंबर का मंथ में कौन सा रिजल्ट था वो भी यहाँ पे दिया गया है। तो देखा जाए तीनों के कंपैरिजन करूँ तो इस क्वार्टर में one lakh fifty two thousand four hundred ninety two crore, यहाँ पे करोड़ नहीं मिलियन में, मतलब मान के चलिए फिफ्टीन थाउजेंड करोड़ का यहाँ पे टोटल रेवेन्यू टोटल जनरेट हुआ। पिछले क्वार्टर में फोर्टीन करोड़ था, पिछले सालों में ट्वेल्व थाउजेंड करोड़ था। तो ओवरऑल बात करूँ इस क्वार्टर में ज़बरदस्त यहाँ पे इनकम हुआ है। देखिए इनकम अच्छा हुआ इसका मतलब ये नहीं बाकी सब कुछ ठीक ठाक है, तो एक्सपेंस भी कितना हो वो भी देखना चाहिए, उसके बाद प्रॉफिट कितना है वो भी देखना चाहिए। यहाँ पे देखिए जितने सारे एक्सपेंस है, एक्सपेंस देख लीजिए one lakh twenty one thousand million यहाँ पे एक्सपेंस हुआ इस क्वार्टर में। पिछले क्वार्टर मतलब जून के क्वार्टर में यहाँ पे वन लाख फोर्टीन थाउजेंड यहाँ पे टोटल यहाँ पे एक्सपेंस हुआ था। और पिछले सालों में एक्सपेंस बहुत कम हुआ था, वन लाख मिलियन यहाँ पे एक्सपेंस हुआ था। तो सिर्फ फिगर देख लीजिए, फिगर देख के आपको पता चलेगा एक्सपेंस भी इस क्वार्टर में ज़बरदस्त हुआ है। तो टैक्स कितना पे किया वो भी देख लीजिए। टैक्स देखिए, टैक्स यहाँ पे कम पे करना पड़ा क्योंकि उसका एक्सपेंस ज़्यादा हुआ, इनकम कम हुआ, इनकम भी ज़्यादा हुआ, तो कुछ फ़ायदा यहाँ पे मिला टैक्सेस कम होने से। तो देखिए टैक्स मात्र सेवन थाउजेंड, पिछले जो क्वार्टर था इलेवन थाउजेंड मिलियन का यहाँ पे टैक्सेस दिया था, उसके बाद सिक्स थाउजेंड पिछले सालों में यहाँ पे टोटल टैक्सेस दिया था। तो टोटल जितने सारे एक्सपेंस है, जितने सारे रेवेन्यू है, सबको कैलकुलेट करके माइनस करके जो फाइनली जो कंपनी हाथ में जो पैसा रहते हैं, मतलब जो प्रॉफिट होता है वो देख लीजिए। इस क्वार्टर में ज़बरदस्त यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है करीबन twenty five thousand three hundred ninety seven million, मान के चलिए two two thousand five hundred thirty nine crore का टोटल प्रॉफिट हुआ है। और पिछले सालों में one crore six six hundred crore one thousand six hundred crore का टोटल प्रॉफिट हुआ था। मतलब यहाँ पे देखा जाए तो करीबन करीबन 1000 करोड़ का ज़्यादा प्रॉफिट हुआ है। तो पिछले सालों से कंपेयर करूँ वो भी यहाँ पे देखिए 24 मिलियन था, अभी 25, मतलब सबके हिसाब से इस क्वार्टर में 5 स्टार रेटिंग देने वाला परफॉर्मेंस किया है। तो ये सारे डेटा को आपको मैं आपको दिखा चुका हूँ। इसी के वजह से, इसी के इस डेटा के वजह से यहाँ पे आपको ज़बरदस्त रिटर्न मतलब आज के दिन परफॉर्मेंस देखने को मिला। तो थोड़ा सा माफ़ी चाहता हूँ, पिछले दिनों में मैं वीडियो नहीं ले आ, आ पाया। तो ये देखिए, ये जो डेटा है यहाँ पे कि, कौन सा कौन सा सेक्टर में कितना परफॉर्मेंस हुआ उसके बारे में भी यहाँ पे आपको थोड़ा सा जानकारी यहाँ पे दे दूँ। यहाँ पे सेगमेंट वाइज जो प्रॉफिट हुआ है उसके बारे में यहाँ पे दिया गया है। तो आप सेगमेंट वाइज प्रॉफिट यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे जो पिछले सितंबर क्वार्टर था उससे कंपैरिजन कर किया जाए तो यहाँ पे टोटल आप देख सकते हैं, यहाँ पे टोटल जो कैश, यहाँ पे देखिए कैश एंड कैश या end end of year, year of year basis यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे कम हुआ है। तो ओवरऑल बात करूँ कंपनी के आज के दिन देखिए कितना शानदार परफॉर्मेंस। जब मार्केट ओपन हुआ तो रॉकेट की तरह भागा, उसके बाद देखिए प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट हो गया और साथ ही साथ इस प्रॉफिट बुकिंग के साथ ही साथ आ, आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस देखने मिला। करीबन करीबन 5 से 6% तक जाम देखने को मिला था जब मार्केट ओपन हुआ था। उसके बाद अभी तो यहाँ पे 4.46% दिख रहा है, तो मार्केट अभी भी रनिंग है, तो ये भी डेटा चेंज हो सकते हैं। तो मेरे कहने का मतलब समझ चुके हैं, क्वार्टर वन क्वार्टर टू दोनों क्वार्टर में विप्रो 5 स्टार रेटिंग देने वाला परफॉर्मेंस किया है। तो इसका नज़रिया आपको खुद के सामने है। मैं हमेशा कहता हूँ आपको अच्छा खासा स्टॉक के पिक करना ही है तो अच्छा खासा स्टॉक के बारे में क्वार्टर बेसिस रिजल्ट देख लीजिए, फाइनेंशियल रिजल्ट देख लीजिए, उसके बाद निवेश करने के लिए सोचिए। तो ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है, मेरे हिसाब से इस स्टॉक में ज़रूर निवेश करना चाहिए। देखिए यहाँ पे आ, जो इसका जो परफॉर्मेंस है मात्र 700 मान के चलिए, 700 रुपीज़ में आपको मिल रहा है। मैं इसका जो प्राइस 430 था, 430 रुपीज़ था, तब से मैं वीडियो बना रहा हूँ और तब से आपको बता रहा हूँ कि इस स्टॉक में बहुत सारे पोटेंशियल है। तो आप खुद ही देख लीजिए कितना शानदार यहाँ पे परफॉर्मेंस अभी चल रहा है। तो फ्यूचर में भी आप 700 में भी वीडियो बना रहा हूँ, आप जब 1000 चला जाएगा फिर से मैं आपको बताऊंगा इस स्टॉक में बाय करने के लिए। देखिए लॉन्ग टर्म के लिए हमेशा कोई भी प्राइस रेंज आपको मायने नहीं रखता, price range just a number. तो आपको अच्छा खासा स्टॉक पिक करना ही है, वो जितना प्राइस है उस प्राइस में आपको खरीद लेना चाहिए। देखिए आप कहेंगे सर आप एम आर एफ का टायर का प्राइस 8000 प्लस है, तो 8000 प्लस इतना हाई प्राइस में कैसे खरीदारी करूँ? उस टाइम उस शेयर में भी खरीदारी ज़बरदस्त होते हैं डेली बेसिस। आप एक बार जाके चेकआउट कर लीजिए गूगल में, आपको खुद मिल जाएगा। 18,000 में भी कोई शेयर खरीदने के लिए तैयार है, तो आपके पास पैसा नहीं है इसका मतलब ये नहीं आप आ, आ, मारुति एम आर एफ खरीदे। आपके पास सस्ते में भी माल मिल रहा है, ज़बरदस्त कंपनी का माल मिल रहा है, इसके ऊपर भी आपको नज़र रखना चाहिए। तो कंपनी का परफॉर्मेंस के हिसाब से एक बात मैं कहूँगा, कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन ज़बरदस्त है, three lakh sixty eight thousand crore का मार्केट कैपिटलाइजेशन। और मुझे रिटर्न ऑफ इक्विटी और रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड दोनों चीज़ मुझे ज़बरदस्त लगा। साथ ही साथ कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से कंपनी, एक बार मैं एक डेटा आपको दिखा देता हूँ, कंपनी आपको जिस तरीके से रिटर्न दे रहे हैं उसके ऊपर एक बार देखना चाहिए। यहाँ पे देखिए 10 सालों में सेवनटीन परसेंट, पाँच सालों में थर्टी परसेंट, तीन सालों में फोर्टी वन परसेंट, एक साल में नाइन्टी टू परसेंट। मान के चलिए आपको कोई भी शेयर में एवरेज, एवरेज आपको ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा यहाँ पे रिटर्न मिल रहा है, मतलब कंपनी में आपको ऑब्वियसली यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए। देखिए कंपनी परफॉर्मेंस अच्छा कर रहा था इसीलिए तो रिटर्न दे रहा है। कोई स्टॉक में एक साल में एक सौ पचास परसेंट रिटर्न दे दिया, दो सौ परसेंट रिटर्न दे दिया, उसका मतलब ये नहीं कंपनी ज़बरदस्त है। यहाँ पे नाइन्टी टू परसेंट एक साल में दिया मतलब कंपनी खराब है नहीं कहूँगा, कंपनी सिचुएशन समझिए। Seventeen percent, thirteen percent, forty one percent ज़बरदस्त रिटर्न सालों सालों भर, मतलब ट्वेंटी से भी ज़्यादा आपको रिटर्न मिले तो आपको जरूर निवेश करना चाहिए, क्योंकि कोई भी सेगमेंट में इतना रिटर्न आपको नहीं मिलेगा। आप म्यूचुअल फंड करेंगे फिर भी आपको ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा कुछ म्यूचुअल फंड में जरूर रिटर्न मिल सकता है, मगर इसमें विप्रो में आपको क्या मिलेगा, मतलब विप्रो नहीं कोई भी इक्विटी में आपको इन्वेस्ट करने से फ़ायदा क्या है, आप कोई भी शेयर में निवेश करेंगे तो आपको बोनस मिलेगा, आपको बोनस डिविडेंड मिलेगा, आपको स्प्लिट के लिए आपको शेयर बाईबैक मतलब बोनस मिलेगा। तो इतने सारे फैसिलिटीज़ है, तो इसलिए हमेशा कहता हूँ अच्छा खासा स्टॉक पिक करिए, तभी आपको अच्छा खासा पोर्टफोलियो बन सकता है। तो आशा करता हूँ पूरा डिटेल्स आपको जानकारी मिल चुका है। तो एक बार लाइफ टाइम के चार्ट भी आपको सामने ओपन कर देता हूँ, कितना शानदार परफॉर्मेंस विप्रो एक स्लो मोशन का स्टॉक था, बहुत दिनों तक एक पैरेलल मूवमेंट में चल रहा। उसके बाद कोरोना के लॉकडाउन के बाद जो आईटी सेक्टर में जो रैली आया, उस रैली से विप्रो भी एक शानदार परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखा रहा है। देखिए रॉकेट की तरह भाग रहा है। तो मैं यही कहूँगा अभी आपको नहीं इन्वेस्ट करना है तो आप वेट कर लीजिए, कोई भी मतलब रिकवरी मिल जाए तो आप इसमें जरूर निवेश निवेश कर सकते हैं। फिर भी आप ये नहीं कहेंगे सर 500 आ जाएगा तब हम निवेश करेंगे। देखिए 500 आएगा कि नहीं आएगा वो तो बाद में पता चलेगा। मेरे हिसाब से 500 तो नहीं जाने वाला है, क्योंकि कंपनी जिस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहा है मुझे तो 1000 दिख रहा है, इसके नीचे मुझे नहीं दिख रहा है। ठीक है, तो वन मैं तो इस शेयर से बहुत मतलब करीबन करीबन यहाँ पे मैं टू हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ के अराउंड में बाई करके रखा हूँ, अभी तक होल्ड करके रखा हूँ, क्योंकि मुझे पता है 1000 से भी ज़्यादा जाने वाला है। तो अच्छा खासा स्टॉक में पिक करने के ऐसी यही फायदा है। तो आशा करता हूँ पूरे डिटेल्स आपको जानकारी मिल चुका होगा। तो प्लीज़ मेरे वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।